तो आज है एक मही और आज है मोहीनी एकादशी और मैं अभी उठी हूँ अभी हो रहे हैं सुभा के आठ क्यूंकि मैं राद तक थोड़ा काम करती रही अपनी डेसर्टेशन का रिसेर्च का काम करती रही तो मैं सोचा कि पूरी नीन ले लेती हूं अच्छे से ताकि कल भी अ यूगा करूंगी सबसे पहले तो पानी वानी पीके फ्रेश फ्रेश होके मैं अब यूगा करूंगी पहले उसके बाद मैं नहाने के लिए जाओंगी और उसके बाद आगी का देन शुरू करेंगे और आज मौसम हो रहा है इतना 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 सुन्दर आपको दिखाऊंग त्रूंती मौसम बहुत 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 प्यारा हो रहा है कि अपल के थन गार वारीजीरे प्सूर के वह मेरत के साइड हां और के अजुआ तो अभी हवा अखिछ चलन खिल देमचेया मुझे अछ लगना ऑफ मैंक रखा कहा है डिखते हैं मौस कमटों तो अभी क्या हो रही तनियों टेखिएप पूरी और रास्ता कब आ है अभी आजिश हमई थे ना में पहार डिखने बंद कर flick में बंद कर लोगों इस साइप लड़कों कहें और यहांट इधरहु लोगों का है जो यह हम अस्टर्स कर रहे हैं कि शास्त्र में योग में तो यह हमारा कैंपस है ठीक है ऐसे कॉम्निकेट भी कर लेते का भी तभी हम लोग पूलने पड़े है कि पतंजली का जो इनफरा है जो कैंपस है जो यहां का क्लीनेस है वह बहुत सही है आप देखोगे मड़ल मैं एक चीज फैन हुँ हुँ बहुत जादा पतंजली की एक तो इनके इनके इनफरा की इनके जो बीडिंग की स्ट्रक्टर है उसकी म Swiss बहुत जब बढ़ी फैन हुँ और पीस बहुत है यह ऐन है क्लीनेस बहुत ज़्यादा यह पर तो एद नहीं कररहे हूं बस ज तो मैंने का कि आज आते होंगे लेकिन उतने खतरनाक नहीं होते होंगे जितने आजकल इंसान होगे तो बस हां तो मैं क्या पता रही थी हां यही बता रही थी तो अभी मोहीनी एकादशी है आज के दिन जो मोहीनी एकादशी है जो विष्णु जी ने समुंद्र मन्थन के दोरान जो मोहीनी रूप धरा था असुरों से अमरित को बचाने के लिए उस जो अवतरन दिवस है वो आज मोहीनी एकादशी के रूप में मनाया जाता है ठेक है तो पानी से शुरुवात करी हूँ मैं अभी पानी गरम किया है और पानी गरम करके और हम पीते हैं अभी ठीक है तो मैं क्या बता रही थी हाँ अभी मैं योगा करूंगी क्योंकी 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 कि मुझे थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है बहुत ज्यादा एकने देखो कितना हो गया है एकने बहुत हो गया है मुझे और मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं सब कुछ परफेक्ट कर रही हूं मेरी लाइफ में मेरा रूटीन अच्छा है मेरा दिन चर्या ठीक है सिर्फ एक ची तो वही एक गड़ड़ा रहा है तो इसके वजए से सोच रही हूं कि योगा तो मैं बिल्कुल ना छोड़ूं चाहे में लेट उटू चाहे जल्दी उठूं तो एक योगा ओके श्राइट सौरी तो एक योगा ना छोड़ू मैं तो अभी योगा करेंगे पानी पीके फ्र अिशोरा है कड़शी के बारे में मुझे ज़रूर बतायागा और पानी करम के मने तूसी के साथ में थोड़ा उस पे अंटि बारती प्रोपर्टीज होती है ना तो एपने बाहर बालक़नी में और मैं जब भी पानी उबालती हूँ, उबालकर पानी पीती हूँग क्योंकि मतलब पानी को जितना तुम गुणवान बना सको उतना बनाईए हमेशा पानी को सिंपल पानी भी एक ऐसी चीज है ना सिंपल मत पीजिए उसको भी ना जैसे गलोए का डंडी उसमें छेत कर बोलते जो हम मतलब छेत कर मतलब कूट कर गलोए का डंडी कूट कर पानी में उबा जाल दीजिए और अलग रग दीजिए उसको एक लोटे में या किसी चीज में और जब भी पानी ले रहे हो ग्लास में तो थोड़ा सा तुलसी का उसमें जो उबाला था पानी वो डाल कर वो पीजिए हमेशा पानी के साथ 5-6 रोज रखिए एक तो घूट-घूट करके पीज एक साथ गटक मत जाए पानी को ठीक है दूसरा बैठ कर पीजिए अगर बैठ कर हमेशा पानी बैठ कर प्योगे तो घुटनों में दर्द नहीं होगा नहीं तो अगर खड़े हो के पानी पीना शुडू करा अब सड़क पर भी चल रहे हो तो बैठ जाओ कसी कौने पानी प फिल्टर हो जाती है फिर तो उसमें कुछ गुण बचता नहीं है फिल्टर के बाद गुण बचते नहीं इस पानी लिए टीसरा बहुत ज्यादा पीजिये पानी जितना हो सगे उतना पीजिये पांच बाग खाली पेट जादा पानी में पीचिये अगर आप शुवा उटक पूरा दिन अगर आपने नहीं भी पीपाई किसी कारण तो आपने सुभा जो पीए वो पूरा दिन का पूर्ती कर देगा ठीक है तो उद्धीस नहीं कौन साथ है छटा छटा पानी ठंडा नहीं ना पीजिए अगर आप पानी ठंडा पीओगे तो आपकी जो स्मॉल इंटस् सुकुर जाती है उसको पानी जब जितना हो सके अगर आपको ठंडा पीने का भी मने तो मटके का पानी पीजिए तो उसके अलावा ठंडा पानी मत पीजिए बहुत खराब होता ठंडा पानी हमारी शरीर के लिए ठीक है तो ठंडा पानी ना पीखे हमेशा जब पानी को पी पी रहे हो अगर हो सके तो थोड़ा गुन-गुना करके पीजिए और ना हो सके तो मटके का पी लिजिए उसके अलावा ना ठंडा ना ज्यादा गरम पानी पीजिए ठीक है गर्मिया आ गई है वैसे भी तो गर्मियों में पानी वाली चीजे भी ज्यादा खाई है इसे खर ब वड़ी को फाइदा मिल रहा है, दूसरा आप देश को भी फाइदा कर रहे हैं, आप पुछ़ों के देश को हम कैसे फाइदा कर रहे हैं, गन्नी का रस्पिAKर, सा बलकुल कि आप पिहोंगे कोई real jus, Rsruitybor동ी मुत पैसे अधा हमारा विदेश हो पाएदा ही, ठीक है, और अगर तो आपको मजबूरी में पीना पड़ रहा है तो आप पीजिए और हो सके तो आगर आपको गन्य का रस पी मिल रहा है उनके अलावा तो आप गन्य का रस ही पहले प्रिफर करें ठीक है और उसके वैसे भी बॉडी के लिए इतने फायदे है ना गन्य के रस के बहुत ज्याद दूसरा बहुत सारी चीज़े बोलते हैं दूसरा ही बोलती रहूंगी मैं घ्यान हो गया पेल रही हूं घ्यान ठीक है पर जो भी बोला है बिल्कुल सच बोला है और एकदम ऑथेंटिक बोला है तो आप ध्यान दीजिए क्योंकि पानी का बहुत बड़ा रोल है हमारी पानी वेस्ट करोगे ना पानी आपको वेस्ट कर देगा एक दिन एकदम ठीक है आपको नहीं तो आपकी पेटी को वेस्ट कर देगा तो आप पानी वेस्ट करोगे तो वो आपको वेस्ट करेगा ठीक है ओके सो बाई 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 पानी पी लेते हैं ठीक है यह, यह, आगे, पाने बाणे पीके फ्रेश फ्रेश होके मैं आगे, मुभू दो के सबागा हूँ तो अभी मैं , थोड़ा यूगा करूँगी, और अब भारिश रुखने का नाम ही नी ले रही है और अब सुबा से ऐसे ही होई रही है थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत दिखाई रही क्या नहीं दिखाई रही तो कोई बात नहीं तो अभी पता ही मैं कैसे दिखा पाऊंगी थोड़ा बहुत युगा दिखाऊंगी थोड़ा बहुत नहीं दिखा पाऊंगी थोड़ा बहुत नहीं दिखा तो अभी सबसे परले में शुक्षु वयाम से शुरू करूंगी क्योंकि क्योंकि हैवी एक्साइज करने का मन नहीं है तो शुक्षु वयाम से शुरू करूंगी तो शायद मन भी हो सकता है तो अभी सबसे पढ़े देंट आसन में पट्री केंगे और पहरो से शुरू करेंगी अइसे लगना मैं क्योंकि एसी क्लास देघी हूँ कि यह क्लास नहीं दे रही हूँ फुड़ा पॉती है अड़ी करूंगी इसमें सचाहिद मैं उसके बाद गुटनों को ऐसे पहले दबोचेंगे और फिर खोले लिए ठीक है का विपर कॉंट्रक्ट करेंगे तर रिलीस करेंगे करेंगे इसमें गड़े करने तर रिलीस करेंगे देन को बाद बढ़े इसमें नहीं पर भरी रखना होता है यह क्यूंतक है इस पर भाहत कांकी चीज आए पर बाद भदरासन में फोड़कित बैठकर उसके इसमें बैठकर चाहत परकेंगे इसको पीड में कर दूँ ना बीडियो को जो भी करें इन हील और एग्स हील के साथ करते हैं अपी बॉड़ी को पताला गे कुछ कर रहा हैं अजय कर दूँ अजय कर लेंगे थोड़ी देर तोड़ी देर गुड़्स के लिए बहुत अच्छा होता है थितली आसन और भातर आसन बहुत ज्यादा अच्छा होता है थोड़ी दिए बैठना चाहिए रड़कियों को आपके युटेरल्स और ओबली सिस्टम जो है इतना भी उसके लिए बहुत अच्छा होता है तोड़ी देर मलासन में बैठेंगे मलासन जिसमें हम फ्रेश होते हैं तोड़ी इसलिए मैं वीडियो अनली करते हैं मेरा पूरा धहन भाहा रहता है युगा कुछ भाहता है साथ में अपन कर्दन की एक साइस कर देंगे साइस कर लिए बहुतчा होता है इसाल पामी मलासन जिसमतर खल के लिए वहता है सेमस्के ओवरी और यूटिट ग्राइस के लिए अच्छा होता है साथ सहादा draw काफ भ्लक्राइक भॉड करता है न हमारे काफ मेसल्स पर भॉड अखर प्रयद्ध कर, कर खोर बसुiliyor अदर्गक तो..ब यहमें पहले सूरा नमशकार करूंगी सूरा नमशकार के साथ ही कुछ pouvons एक्से़ार्ज कर fallen Almosh तीसरा मैं सीटासन करूंगी, उसके बाद थोड़ा डांस करूंगी, मैं जुम्बा डांस इसको आप बोलते हैं, मुझे डांस करना बहुत पसंद है, मैं बहुत डांस करती हूं, और इसलिए मैं सूछते हूं कि एकस्सराइज के साथ साथ भी थोड़ी खुशी मिल जाती है, करने से मुझे तो थोड़ा डाल दूंगी वो भी मैं इसमें ब्लॉग में है न और हाँ उसके बाद थोड़ी देर प्रणायाम करके कम से कम थोड़ी देर नहीं कम से कम 40 to 45 मिनिट्स प्रणायाम करके उसके बाद सवासन करके और फिर रिलेक्स ठीक है कि अभी व्हुत्त्य मिलती हूं स्वारी फॉर नौंट गिविँ सचा कॉंटेंट के बीच्टरा डांस किया है अभी उसके बाद मैं प्रणायाम कर रहे हूं और थोड़ा सा डांस चैर मैं डाल दूंगी उसमें से वाज़ा प्रानायाम मैं करती हूं प्रिश्मकीतन पे मुझे बहुत पसंद है प्रिश्मकीतन पे प्रानायम करना थोड़ा से आपको इस पर भी सुना पर आलोंगे क्योंकि कॉपिर्ट आजए पूर डालोंगी तो एक यह तो इसलिए तोड़ा सा मैं सुना दूगी आपको और प्रनायम शुरू करते हैं सबसे पहले मैं करूँगी डीप ब्रीधिंग इन्हेल और एक्सहेल सिंपर और उसके बाद मैं करूँगी अनुलोंग विलों खीक है उसके बाद मैं करूँगी भस्तरिका बस्तरिका कुछ स्टोक्स करें लास्ट में सबसे जाओंगी और सबसे बार पांच मिर्ट रुखके फिर मैं उठी चाओंगी यह मेरा प्रनायम का सेरीज है और अभी मैं किर्शन कीतन लगा देती हूं और प्रनायम शुरू करते हैं ठीक है प्रनायम शुरू करते हैं लुदका करतें गल्ड़ करते तीक już रदेती है गया गतरभाली और रनायम शुरू करता हां एंग प्रनायम शुरू भ्रजन कीत तीकuse, करते हैं कि योगा हो गया है और अम मैं नहाने के लिए जा रहे हूं और फटाफट नहां के आऊंगी क्योंकि बहुत बूख लग रही है मुझे और मेरा फास्ट भी है तो देखते हैं क्या खातिया पीती हुआ ठीक है हरे क्रिष्णा हरी बोलना करात्यों के बाइब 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 तो नहानी काम भी हो गया है और अब मैं कुछ खानी पीनी के बारे में सूस्कियों मैंने अपनी एक्टिव फिंपल्स पर दवाई लगाई है कुछ दिखने होंगे आपको तो अभी मैं कुछ खानी का है कि दो कानी क्टिव करता हुए रख जुटता है क्रोछ गणार करत कोजने धिक अवाम का मेरे पास अनार रख वह था जूच निकाल लेंगा है कि इदिए मारी शूच अर्नार घैंगा तो आई यहा।лей अनिकार भाले मेर बिल्व करन drift मोली एक आर खक्राई घरेगा लाग और यह एक प्लेट और यह चाकून और तीन अनार हैं तीन ज्यादा हो जाएंगे वैसे तो दो का निकालता है सिक्क्या तो सबसे पहले इसको बीच से कट करेंगे हम अनार को ऐसे ही रॉप इसको अब प्रेस करेंगे यहां से और जो मारा जोस होगा वो इधर से अब भारा जाएगा तो जोस निकाल लेते हैं में इकलास में है हुँआ इगा इतनाही निकला है सिरा फम्तों है वह उज्विक्ट ऐसा ही में सारे अनार का जूस से अलत हमांै फिर से अलतों दिकाते हां हर रंग का फूट में रंग बोलन में आप साज़ों से हर रंग काolly आपकी बॉड़ी में बहुत अलग अलग फाइदे करता है जैसे लाल रंग तो आपको पता ही वह हुमोगलोबिन के लिए ब्लड के लिए अच्छा होता है और खाली पेट और जादा तर कुशिश करिया किजिए कि अगर आप फूट्स ले रहे हैं तो खाली पेट ही ले वह फाइदा करते हैं फूट्स खाली पेट बहुत फाइदा करते हैं बस एक आज फूट के ठोट के ठीक है अब दूसरी का निकालें गया है तो अब है इतना जूस में लाइए और यह दो अनाड से है तो क्योंकि मेरा पेट नहीं भर रहा है तो इसके लिए मैं सोच रहे हूं कि मैं मस्क मेलन खा लूँ खा लेती हूं है लोगे आपी कुछ ऐसी चीज़े खाए है जो गर्मियों में अपना कोशिच कीजिए किजिए सीजनल फ्रूट्स खाए जो उसी सीजन के फ्रूट्स वही खाऊगे तो वह बहुत फाइदा करते हैं और अगर ऐसे किसी भी सीजन का उठाकर खा लोगे स्टोर्ड खालोगे तो वह खराब होते हैं तो इसके लिए अभी मैं यह खा लेती हूं है ना और यह निकला ग्रीन मिठा एक दम के आप भी खाये हैं तो अभी बज़ गया है एक और काफी मजे कर लिए सबसे अब तक और आप स्टार्ट करते अपना सेर्च वर्क तो लैप्टाप खुलाया भी दिदीने बस कि अधाने कब करता हो गए मिर बिलकुल मनने अगरता करने का अभी दिदीनिक अधार को सुचरी दूट करके ने बैस एक बार खताम हो जाए कर दो कि अभी निक ने ले रहा है अज़स्टा मैं सोचती हूँ कि फटम करके इक दम लूवा इसको किया हुआ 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 तो यह जब आपको पाइस अपनी लाप टॉप नहीं चाहती थी ताकि मुझे बदाव लैप टॉप के साथ साथ जिम्मेदादी और काम आता है जब बटाए जलो गाइस अब बटोगी के मेरा पटाइस पसंद यह पोट्रा एक्छली और यह मेरा वाल पेपर है तो जल्दी से हम और यह सेकंड मोस्ट लवली फोटो इन दिस ड्रेस और मेरी रिसेर्च देखो हरे कृष्णा यह काम खुल रहा है मेरा रिसेर्च का जो अब तक मैंने किया है मेरा जो रिसेर्च का टॉपिक है वो है युवाओं में बढ़ती आत्मत्या की प्रवर्ती के समाधान हे तो शीमत भगवत गीता में वर्नित कर्मी योग ठीक है आपको समझायोगा शायद थोड़ा थोड़ा लेकिन अभी मैंने यह शुरूवात करी थी वो हिंदी में करी थी थोड़ा सा इसका जो थीसेज यह मेरे पास है थोड़ा सा काम है मेरे पास हिंदी में जो था लेकिन अब मैं इसको इंग्लिश में कर रही हूं पूरा क्योंकि कुछ चीज़े कुछ प्रोब्लम सा रही थी मैंने हंदी में से शुरूवात करी थी ताकні सब लोग पढ़ने में आसानी हो सब लोग जान पाए लेकिन अब इंग्लिश में इसको मैं convert कर रहे हूं कुछ problems की वज़े से ठीक है और तो आप पता हूं मैं topic जो बताया आपको पता ही होगा society tendency है वो youth में कैसे बढ़ रही है उसे कुछ भी कारण हो सकते हैं आर्थिक सामाजिक पारिवारी कोई भी कारण हो सकता है ठीक है for example youth में हम लड़कियों को देखते हैं तो काफी सारी महिलाएं मतब रोज पीडित होती है सब समाज के चलते और वो आत्मत्या की तरफ बढ़ती है तो हम इसका समाधान जो श्रीमत भगवत गीता में वर्नित कर्म होग है उससे कैसे निकालेंगे उसके उपर मेरी दिसर्च है कुछ थोड़ा बहुत मेरे पास मेरा काम है रैसे तो अभी मुझे इसमें बहुत सारी चेंजिस करने हैं और बहुत सारा जोड़ना है आगे तो हम कर लेते हैं आफ़त का काम है बाई बाई हरे कृष्णा हरी बोल फिर मिलते किसी और व्लॉग में इस व्लॉग को यहीं खतम करते हैं क्योंकि बहुत सारा काम करना है मुझे और व्लॉग के चकर में कहीं ना कर पाऊं तो ठीक है इसलिए बाई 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 झाल